Hello students, I welcome all of you in Kenes Educare. Today we are learning about coordinate geometry of your chapter 9th mathematics और आज का हमारा लेक्चर नंबर सेकंड होने वाला है। ओके, तो स्टूडेंट्स फर्स्ट लेक्चर में हमने क्या क्या देखा, what is mean by coordinate. Coordinate यहाँ पर प्लेन पे यहाँ पर कैसे शो किया जाता है, वाई एक्सिस क्या होती है, एक्स एक्सिस क्या होती है, then origin क्या होता है, कोऑर्डिनेट क्या होता है, ये ऑलरेडी हमने लर्न किया है। ठीक है, तो ये है हमारी हॉरिजॉन्टल एक्स एक्सिस और ये हमारी वाई एक्सिस। ठीक है, ये दोनों भी क्या होती है, perpendicular to each other. Okay, और यहाँ पर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट, ये फोर्थ क्वाड्रेंट। ओके, यहाँ पर प्लस प्लस, यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस प्लस होगा। ठीक है, एक्स एक्सिस का माइनस then plus, यहाँ पर आता है minus minus and then plus and minus. ठीक है, ये ऑलरेडी हमने देखा है। ओके, तो आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे line parallel to X axis and Y axis. Okay, तो फर्स्ट वन देखिए, line parallel to X axis. अभी आपको मैं यहाँ पर कुछ कोऑर्डिनेट दे रहा हूँ, तो आपको यहाँ पर इसे प्लॉट करना है। ठीक है, तो फर्स्ट पॉइंट देखिए, ए पॉइंट यहाँ पर फाइव कॉमा फोर, then उसके बाद बी पॉइंट यहाँ पर two comma four, C point यहाँ पर minus two comma four, D point है यहाँ पर minus four comma four, okay, E point है यहाँ पर zero comma four, then after that F point है यहाँ पर थ्री कॉमा फोर। ओके, ये सभी पॉइंट हमें क्या करना है, इस कोऑर्डिनेट जो सिस्टम है यहाँ पर, ये प्लेन जो आपको दिख रहा है इस पे प्लॉट करना है। ठीक है, तो पाई फाइव कॉमा फोर कहाँ पर जाएगा, किस क्वाड्रेंट में आ जाएगा, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में आने वाला है। Okay, so five and four ये आता है यहाँ पर समथिंग। ठीक है, ये यहाँ पर आ जाएगा। Second point two and four मतलब ये यहाँ पर आ जाएगा। Okay, minus two four, minus two four कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। Okay, minus four and four, minus four and four यहाँ पर, जीरो एंड फोर आ जाएगा यहाँ पर ही। Okay, and three and four, three and four आता है यहाँ पर। ठीक है, अभी देखिए सभी पॉइंट एक ही लाइन पे आते हैं, मतलब ये सभी कोलिनियर होते हैं। अगर हम यहाँ पर इस, इन सभी को ज्वाइन करते हैं तो देखिए यहाँ पर ये ऐसे दिखेंगे। ओके, तो ये सभी पॉइंट क्या है यहाँ पर, ये कोलिनियर है। और अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखते हैं तो इन सभी का जो y coordinate यहाँ पर एक ही है, यहाँ पर सभी का y coordinate four ही दिख रहा है। तो इसका मतलब क्या हो गया, एंड यहाँ पर ये लाइन आपको डी ए लाइन को दिख रही है सेगमेंट, ये किसको पैरेलल दिख रही है आपको, yes it is a parallel to X axis. इसका मतलब क्या हो जाएगा, if there is a y coordinate अगर यहाँ पर कांस्टेंट हो सेम हो तो यहाँ पर वो लाइन यहाँ पर क्या होती है, एक्स एक्सिस को पैरेलल होती है। उसे हम कैसे लिखते हैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसे लिखेंगे the equation of the line parallel to X axis at a distance of how many units, यहाँ पर फोर यूनिट, एक्स से कितने यूनिट पे है, यहाँ पर फोर यूनिट पे है, मतलब X axis is equal to Y is equal to four हम ऐसे लिखेंगे। ये इक्वेशन होगा इस एक्सिस का। ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, y is equal to four यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो y यहाँ पर कांस्टेंट है, फोर ही यहाँ पर रहेगा। ओके, तो y is equal to four ये इस लाइन का इक्वेशन बनेगा। ठीक है, तो similarly line parallel to y axis कैसी होगी, देखिए यहाँ पर, तो उससे पहले आपको ये बात ध्यान में रखनी है, if b is greater than zero and we draw the line y is equal to b, through the point zero comma b, it will above the x axis. ये क्या होती है, एक्स एक्सिस के अबव होती है, मतलब ऊपर, ठीक है, एंड पैरेलल टू it. ये क्या होती है, पैरेलल होती है। If b is less than zero then the line y is equal to b will be below the x axis, मतलब ये एक्स एक्सिस के बिलो हो जाएगी एंड ये पैरेलल होगी, ठीक है। The equation of the line parallel to x axis is in the form of y is equal to b, मतलब यहाँ पर कोई भी डिस्टेंस हो, b मतलब यहाँ पर कोई भी वैल्यू हो सकती है, यहाँ पर फोर हो सकता है या तो माइनस फोर हो सकता है, थ्री माइनस थ्री टू, यहाँ पर कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो ये होता है एक्स एक्सिस का यहाँ पर जो लाइन है इसका ये इक्वेशन बनता है y is equal to something, okay, b यहाँ पर हम लेते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर next concept, line parallel to y axis, okay. तो सिमिलरली यहाँ पर मैंने क्या किया, अभी x के जो कोऑर्डिनेट यहाँ पर सेम ही रख दिए, ठीक है। अभी हम इसके सभी के पहले कोऑर्डिनेट्स यहाँ पर लिखते हैं, ओके। तो अभी देखिए P point, तो P point का यहाँ पर कोऑर्डिनेट है माइनस फोर एंड थ्री, then उसके बाद Q point यहाँ पर माइनस फोर एंड जीरो है, R point यहाँ पर माइनस फोर एंड वन है, S point देखिए यहाँ पर minus four and minus two है, then उसके बाद T point यहाँ पर माइनस फोर एंड टू है, ओके, U point यहाँ पर minus four and minus three, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखते हैं तो x coordinate यहाँ पर सभी का एक ही है, वही सेम ही है, ओके, एंड y coordinate यहाँ पर चेंज हो रहे हैं, मतलब ये जो पी यू लाइन है ये y axis को क्या हो जाएगी, पैरेलल कहलाएगी, ओके। तो इसका इक्वेशन क्या हो जाएगा, the equation of the line who is parallel to y axis in the form of क्या हो जाएगा यहाँ पर x is equal to यहाँ पर माइनस फोर हो जाएगा, ओके। सो मतलब x is equal to a आ जाएगा, ठीक है। तो ये लाइन क्या हो जाएगी यहाँ पर y axis को पैरेलल कहलाएगी, ठीक है। ये सभी पॉइंट क्या है, कोलिनियर है, ओके, एंड ये सभी इक्वल डिस्टेंस पे है y axis है, ठीक है। यहाँ पर कितना डिस्टेंस है, माइनस फोर है, यहाँ पर कितना डिस्टेंस है, माइनस फोर है, किससे यहाँ पर y axis है, ये भूलना नहीं है, ओके। तो यहाँ पर देखिए ये डिस्टेंस माइनस फोर है, ये डिस्टेंस यहाँ पर माइनस फोर है, ओके। सो एक्स का डिस्टेंस यहाँ पर हमें माइनस फोर ही कांस्टेंट है एंड यहाँ पर y का जो डिस्टेंस है कोऑर्डिनेट यहाँ पर वैरी हो रहा है, okay. So therefore x is equal to a हम यहाँ पर लिखेंगे, ओके। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। If we draw the line x is equal to a parallel to the y-axis passing through the point यहाँ पर a comma zero and if a is greater than zero then line will be the right of the y-axis, मतलब ये जो y-axis है इसके राइट हैंड साइड की तरफ, ओके। अगर if a is less than zero अगर हो then the line will be to the left of y axis, मतलब लेफ्ट हैंड साइड ऑफ होगी। मतलब अभी देखिए माइनस फोर कहाँ पर आया था, left hand side of the y axis आया था, okay. The equation of the line parallel to the y axis in the form of x is equal to a यहाँ पर होता है, ओके। तो ये बात आपको भूलनी नहीं है, तो ये बात आपको अच्छी तरीके से के याद रखनी है, ओके। आप यहाँ पर इसे नोट डाउन भी कर सकते हो, ओके। आफ्टर that देखिए ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है, the y coordinate of every point on the x axis is zero.
ऑलरेडी हमें पता है y coordinate of every point on x axis, x axis के ऊपर y coordinate यहाँ पर क्या होता है, ऑलवेज जीरो होता है। Conversely every point whose y coordinate is zero is on the x axis. Okay, therefore the equation of the x axis is क्या हो जाएगा, y is equal to zero. Okay, वैसे यहाँ पर इक्वेशन क्या था, यहाँ पर अगर पैरेलल लाइन हो तो यहाँ पर x is equal to a and y is equal to a. Y is equal to a कब कहेंगे, अगर ये x axis को पैरेलल होगी, ये y axis को पैरेलल होगी, ठीक है। The x coordinate of every point on the a y axis is 0. Conversely, every point whose x coordinate is 0 is on the y axis. Therefore, the equation of the y axis यहाँ पर क्या हो जाएगा, x is equal to 0. Y axis का इक्वेशन क्या है यहाँ पर, x is equal to 0. ये बात आपको भूलना नहीं है। ओके, तो आइए देखते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट। नेक्स्ट कंसेप्ट है graph of the linear equation. अभी लीनियर इक्वेशन का ग्राफ कैसे होता है, तो देखिए यहाँ पर draw the graphs of the equation x is equal to two and y is equal to minus three. तो x is equal to two मतलब क्या है, yes it is a line parallel to y axis, मतलब ये 2 कहाँ पर है, पॉजिटिव, मतलब 2 से हमें क्या करना है, सीधी लाइन ड्रॉ करनी है वो is parallel to y axis. Similarly y is equal to minus three है, मतलब y का यहाँ पर माइनस थ्री के ऊपर एक लाइन ड्रॉ करनी है जो यहाँ पर x axis को पैरेलल होगी। ओके, तो यहाँ पर बनता है ग्राफ। ओके, ये लीनियर इक्वेशन ही होगा, x is equal to x की पावर कितनी है, 1 है, y की पावर यहाँ पर 1 है। ओके, सो देयरफॉर ये ग्राफ यहाँ पर बन गया। ओके, एंड ये दोनों भी लाइन यहाँ पर जिस पॉइंट पे यहाँ पर ये इनका इंटरसेक्शन पॉइंट यहाँ पर P आ जाएगा। ओके, सो इसका कोऑर्डिनेट देखिए क्या आता है, तो इसका कोऑर्डिनेट हमें मिल जाएगा two comma minus three, two comma minus three यहाँ पर इसका कोऑर्डिनेट यहाँ पर मिल गया। ओके, तो I think ये बात आपको समझ में आ चुकी हो कि अभी देखते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट। अभी देखिए the graph of linear equation in the general form. अभी एक एक्टिविटी आपको यहाँ पर दी है, on a graph paper plot the points यहाँ पर zero comma one, one comma three, two and five, are they collinear. ये सभी कोलिनियर के देखिए यहाँ पर zero comma one, one comma three and two comma five, हमने यहाँ पर इसे कनेक्ट कर दिया तो ये कोलिनियर पॉइंट है। ओके, तो if so draw the line that passes through them. हमें क्या करना है, ये लाइन यहाँ पर पास करना है। देखिए ये सभी पॉइंट यहाँ पर क्या है, कोलिनियर ही है तो okay, so through which quadrants does this line pass, कौन से क्वाड्रेंट पे यहाँ पर पास होती है। देखिए यहाँ पर ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है। Okay, so write the coordinates of the point at which intersects the y axis. Y axis पे कौन सा पॉइंट यहाँ पर इंटरसेक्ट होता है, देखिए यहाँ पर वन, जीरो कॉमा वन पे। Okay, and show any point in the third quadrant which lies on this line, write the coordinate of the point. Third quadrant में देखिए if I increase this line, so therefore if I take, देखिए यहाँ पर हमने ले लिया इसे, इस पॉइंट को, देखिए ये क्या है, minus one comma minus one. Okay, देखिए यहाँ पर ये वाला पॉइंट अगर हम इसे लेते हैं यहाँ पर, इसे अगर हम यहाँ पर एक्सटेंड करते हैं, देखिए हमने इसे एक्सटेंड किया तो यहाँ पर थ्री माइनस थ्री अगर हम यहाँ पर लेते हैं तो ये ऊपर अगर आता है ये minus three and minus two आता है। ओके, तो यहाँ पर हम ऐसे कोऑर्डिनेट इसके लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये जो लाइन है यहाँ पर देखिए first quadrant, third quadrant and second quadrant में से ही पास होती है। ओके, आई बात समझ में, तो ये हो गई इसकी लाइन।
अभी एक एग्जांपल देखते हैं। Two x minus y plus one is equal to zero is a linear equation. यहाँ पर क्या है, ये लीनियर इक्वेशन है इन टू वेरिएबल्स का इन अ जनरल फॉर्म। ऑलरेडी हमें पता है जनरल फॉर्म क्या होता है, a x plus b y plus c is equal to zero is equal to zero. Let us draw the graph of this equation. हमें क्या करना है, इसका ग्राफ ड्रॉ करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पर इक्वेशन दिया तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक्स के जो यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स यहाँ पर एज्यूम करने पड़ेंगे। तो विथ रिस्पेक्ट टू एक्स यहाँ पर वाई के हम यहाँ पर इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, तो हम कैसे करेंगे, देखिए इक्वेशन हमें लिखना है फिर से two x minus y plus one. अभी हम क्या करेंगे, एक्स का यहाँ पर कोऑर्डिनेट जीरो लेते हैं। ओके, तो अगर यहाँ पर x का कोऑर्डिनेट अगर जीरो हो तो with respect to that y का कोऑर्डिनेट क्या होगा हमें आइडेंटिफाई करना है। So put x is equal to zero in this equation, two multiply by zero minus one minus y plus one. Okay, so therefore ये zero minus y plus one. Okay, अभी इज इक्वल टू क्या है, जीरो है, तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा। ओके, अभी माइनस वाई इस साइड पे आए तो यहाँ पर वन आ जाएगा, मतलब यहाँ पर y का कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, यहाँ पर वन आ जाएगा। So y is equal to one मिला। ठीक है, अभी हम लेते हैं x is equal to one. अभी हमें x is equal to one लेना, तो with respect to that y का कौन सा कोऑर्डिनेट हमें आइडेंटिफाई करना है। So two multiply by one minus y plus one. Okay, तो टू प्लस वन यहाँ पर थ्री आता है, माइनस वाई, वाई को इस साइड पे लेते तो y is equal to आ जाएगा थ्री। अगर यहाँ पर x की वैल्यू हम वन रखते हैं तो y का कोऑर्डिनेट आता है थ्री। अभी यहाँ पर विथ रिस्पेक्ट हम यहाँ पर y का कोऑर्डिनेट अभी एज्यूम करते हैं। ओके, अगर हमने y का कोऑर्डिनेट एज्यूम किया, y is equal to हमने ले लिया फाइव, तो यहाँ पर फाइव पुट कर दिया, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिए माइनस फाइव प्लस वन क्या हो जाता है, माइनस फोर, माइनस फोर यहाँ पर प्लस फाइव फोर हो जाएगा, तो four is equal to two x, तो x is equal to आता है फोर डिवाइडेड बाई टू, तो x is equal to मिला two. Okay, so therefore five and two यहाँ पर ये कोऑर्डिनेट आ जाएंगे। अभी x का कोऑर्डिनेट मिला जीरो, y का कोऑर्डिनेट y मतलब zero comma one, one comma three, two comma five. Okay, आप यहाँ पर अगर आपको लाइन ड्रॉ करनी तो आपको मिनिमम फोर कोऑर्डिनेट्स आपको पता होने चाहिए x एंड y के। ठीक है, ये बात आपको भूलना नहीं है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी के पॉइंट यहाँ पर फाइंड आउट कर लिए हैं। तो zero one one three two five हमने हाफ ले लिया तो यहाँ पर टू आ गया, minus two and minus three. Half मतलब क्या है, जीरो पॉइंट फाइव। ओके, आई बात समझ में देखिए zero half comma two minus two comma minus three two comma five one comma three and zero comma one. अभी इसे हमें प्लॉट करना है, कैसे प्लॉट करेंगे, तो देखिए यहाँ पर मैंने y axis और x axis यहाँ पर ड्रॉ कर दी। ये हमारी है y axis, तो यहाँ पर हम नेम देते हैं यहाँ पर इन सभी के, तो ये है y axis, ये है हमारी x axis. Okay, तो यहाँ पर मैक्सिमम नंबर देखिए यहाँ पर फाइव है, मतलब हमें फाइव तक जाना है। ये हमारा जीरो ओरिजिन है। ओके, सो वन, ये टू यहाँ पर, then उसके बाद ये थ्री, then फोर, ये फाइव। ओके, आफ्टर that यहाँ पर देखिए फाइव तक जाएंगे तो माइनस टू, ये minus three, minus four, minus five. अभी नीचे जा-, जाएंगे तो minus one, minus two, minus three, minus four and minus five, okay. तो ऊपर भी आप माइ-, यहाँ पर वन आ जाएगा, ये टू, ये थ्री, ये फोर, यहाँ पर फाइव, ओके। अभी स्टूडेंट देखिए यहाँ पर जीरो एंड वन हमें यहाँ पर शो करना है, तो यहाँ पर कहाँ पर आ जाएगा एक्स का, यहाँ पर जीरो मतलब ऑलरेडी हमें पता है अगर यहाँ पर एक्स कोऑर्डिनेट जीरो हो एंड वाई कोऑर्डिनेट हमें दिया है, मतलब ये कहाँ पर आ जाएगा, वाई एक्सिस पे आ जाएगा, मतलब ये पॉइंट फर्स्ट पॉइंट हमारा आता है यहाँ पर, ये पॉइंट आ गया यहाँ पर, ओके, जीरो कॉमा वन। अभी one comma three, one comma three कहाँ पर आ जाएगा, वन दोनों भी पॉजिटिव मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट पे ही आने वाले हैं, तो यहाँ पर आ जाएगा ये पॉइंट, ठीक है, तो यहाँ पर मिल गया। सो ये है वन कॉमा थ्री, ठीक है, आई बात समझ में। After that two comma five दोनों भी पॉजिटिव मतलब ये यहाँ पर आ जाएगा टू कॉमा फाइव मतलब आता है यहाँ पर, ओके। हमें इसे परपेंडिकुलर ड्रॉ करनी है, ओके, परपेंडिकुलर ड्रॉ करके ही ड्रॉ करना है, ओके। तो ये आता है पॉइंट टू कॉमा फाइव। अब ये zero point five comma two, zero point five मतलब यहाँ पर, ये आता है यहाँ पर, ये पॉइंट मिल जाएगा यहाँ पर, ओके। सो देयरफॉर देखिए यहाँ पर मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, इसका भी परपेंडिकुलर आ जाएगा, ओके। ये है one comma three, okay, so one comma three इसका ये परपेंडिकुलर, ओके। अभी ये चार पॉइंट तो मिल गया, अभी minus two and minus three, minus two यहाँ पर आ जाएगा, माइनस थ्री आ जाएगा यहाँ पर, ओके। तो ये पॉइंट मिल गया यहाँ पर minus two and minus three. अभी हमें क्या करना है, ये लाइन ड्रॉ करनी है, ओके। तो अभी इसे हम ड्रॉ करते हैं। देखिए हमने यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर दी है, आपको straight line with the help of scale से ही ड्रॉ करनी है। तो ये हमारी लाइन यहाँ पर बन गई, ठीक है। सो I think question आपको समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट्स आज के लेक्चर में हमने क्या-क्या देखा, आज के लेक्चर में हमने देखा line parallel to X axis, line parallel to Y axis, X axis को पैरेलल होगी तो उसका इक्वेशन क्या होता है, यस उसका इक्वेशन होता है y is equal to A. अगर यहाँ पर ये वाई एक्स, वाई एक्सिस को पैरेलल होगी तो x is equal to A आता है, ठीक है, ये भूलना नहीं है, ओके। एंड एक्स एक्सिस का इक्वेशन क्या होता है, एक्स एक्सिस का होता है y is equal to zero and Y axis का क्या होता है x is equal to zero, ठीक है। ये बातें आपको भूलना नहीं है, ठीक है। सो I think आज का लेक्चर आपको समझ में आ चुका होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।